हमारे देश में आई दिनों फर्जी खबरे सुर्ख्यों में बनी रहती है जिसमें से कुछ खबरे लोगों को बहुत दराभी देती हैं और इनी फर्जी खबरों को फिलाने का काम कुछ लोग देश में करते रहते हैं देश में सबसे ज़ादा फर्जी खबरे सोशल मीडिया से फिलाई जाती है और यही फर्जी खबरे आगे जाकर दंगों का कारण बनती है किसी कड़ी में एक फर्जी खबर का मामला हरियाना के गुरुगराम से सामने आया है जहांके जाने माने हस्पताल में बम होने की खबर से धहशत का महौल बन गया तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिर पुड़ा मामला क्या है अमस्कार, मैं सुमित और आप देख रहे हैं मीडिया दर्बार काने मेदानता अस्पताल में गुरुवार दोपहद 12 बच कर 15 मिनिट पर एक वेक्टी ने फोन कोल कर बम होने की फर्जी सूच ना दी इसकी सूचना मिलते ही अस्पताल में हरकम मच गया इसके बाद सुरक्सा अजेंसियों ने मोके पत बम निरोदक दस्ते को बुलाया पुलिस ने कहा कि अस्पताल परिसर की तलाशी ली गई लेकिन कोई बम नहीं मिला आपको बता दे कि पुलिस ने बताया है कि बेदान था फर्जी कॉल के कारण अस्पताल में डर और अफरत कफ्री का महल पैदा हो गया था पुलिस ने फोन नमबर को सर्विलांस पर रखा है डक्टर गुपता ने बताया है कि कॉल करने वाले ने कहा कि अस्पताल में आतंकी हमला हो सकता है और वहाँ एक बम रखा गया है इसके बाद कॉल करने वाले ने फोन काट दिया नोंने आगे कहा कि कॉल के कारण अस्पताल में देशत किस्तिती पैदा हो गई इसकी वज़य से काम काश पूरी तरह से अस्थ वेस्थ हो गया आपको यह भी बता दें कि सदर ठाना प्रभारी दिनेश कुमार ने कहा कि भारतिय दंड सहीता की धाराओं 336 यानि दूसरों की जान या विक्तिकत सुरक्षा को खत्रे में डालना और 506 यानि आपरादिक धंकी के तहट एक प्रात्म की दर्ज की गई है नोंने कहा हमने नंबर को सब्रिलांस पर रखा है और आरोपी को जल्दी पकड़ लिया जाएगा गौरतलम है कि इस तरह का यह मामला पहला या दूसरा नहीं है और बैस तरह के मामलों में कमें देखने को मिल सके फिलाल के लिए हमारी इस रिपोर्ट में सितना ही अन्न सभी मड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रिये मीड़ दर्बार धन्यवाद